पुरियो जन्द है नियाए की राहें तो देखते रहिए तेज मिकाहें आउनलाइन नियूज साउथ इस दिली के जैदपूर इलाके में 29 साल के यूवग की चोरी के शक में पीट पीट कर बेहरायमी से हत्या कर दी गई फिलाल पुलिस ने इस मामले में एक यूवग को रासत में लिया है और मामले की जांच कर रही है ये तस्वीर है 29 साल के गोविंद की जो अब इस दुनिया में नहीं रहा देर रात कुछ लोगों ने चोरी के शक में पीट पीट कर गोविंद को बड़ी ही बेहरायमी से माड डाला दरसल ये घटना देर रात की है गोविंद के कुछ दो उसे घर से बुला कर ले गए इसके बाद देर रात उसके पिता के पास फोन आया कि आपके लड़के को चोरी करते हुए पकड़ा है लेकिन जब तक परिवार वाले मौके पर पहुँचे गोविंद को हॉस्पिटल ले जा चुके थे जहां डॉक्टर्स ने उसे म्रत घोशित कर दिया घरवालों के मताविक गोविंद की लाठी वे डंडो से इतनी बुरी तरह पीटा गया कि उसको हुस्पिटल ले जाते हुए रास्ते में ही उसने दम तोड़ दिया अब समय में हुए उसके मारा पीटा क्या करा उसके साथ ले और सुपर का अस्पशे बहुत बाद बहुत बड़ा चला रहा है तो पोलिस हमारे घर की इंको आरी कर रही थी उनके घर की इस कोई आरी ने दिती गोविन की तीन महीने पहले ही शादी हुई थी गोविन की मौत की खवर मिलने के बाद घरवालों का रो रोकर बुरा हाल है फिलाल पुलिस ने इस मामले में एक लड़के को भी हिरासत में लिया है हाला कि पुलिस ने इस मामले में हत्या का मामला दर्च कर लिया है और मामले की जाच में जुटी हुई है कि क्या वाकिए में गोविन की हत्या चोरी के शक में हुई है या फिर हत्या के पीछे और कोई वज़े है सुनाक्षी के साथ विजेन चोहान साउत इस दिल्ली मुर्य अच्छू झाल